हाई फ्रेंड्स, वेलकम टो माई यूटूब चैनल, तो आज हमारा पास सेमसंग का M21 फोन आया है, उसमें प्रोब्लम क्या है यहाँ पे देखिए, यह यंगोन लोगो पे प्रोब्लम है उसकी, हम इसको यहाँ पे वेटरी को रिम्मो करते हैं और फिर से कनेक करते हैं और च देखिए फ्रेंड्स, यह आप इसमें 15 मीट लगाऊगे या 20 मीट लगाऊगे, तो यहाँ पे इस तरीके से लोगो आएगा, तो यह जो प्रोब्लम है फ्रेंड्स है, हमारा जो CPU है, हमारा प्रोसेसर है, डबल डेकर CPU उसको बोलते है, पॉप-प CPU बोलते है, तो यह प्रो पुरी डेटेल के साथ समझाने की कोशिश करेंगे, फ्रेंड्स, तो बने देए हमारे वीडियो के साथ, यहाँ पे देखिए, हमने इसकी सिल को पहले से रिमू कर दिया है, और यहाँ पे हम CPU की प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं, तो बने देए अमारे वीडियो के साथ, की वज़े से हम जब RAM को निकाल देंगे तो उसके बाद रिया पर फोह को और देंगे तो अम also हमें कोई बाद में प्रोब्लम ना आएंगी इसकी वज़े से तो हम यहाप एक कपसिटर को ही रिमूग एक और यहाप सम्झाएंगे कि हम इसको RAM को किस तरीके से clean करते हैं CPU को किस तरीके से clean करते हैं और पूरी detail के साथ आपको समझाने की कोश करेंगे तो जैसा कि friends यहां पे हमने Capacitor को remote कर दिया है और यहां पे जो अभी में temperature की बात करता हूं तो temperature अपनी SMD के इसे आपसे डिपेंड करता है कि आपके पास कौन सी SMD है मेरे पास जो SMD है यहाँ पर अभी हम यहाँ पर 300 के आसपास हमने टेमपरेचर रखाए अपनी SMD में 350 भी रख सकते हो चैसे SMD तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर हमने थोड़ा पेस्ट को लगाया है और यहाँ पर आइग रेम चाहिकर से गाइब करेंडी से तो यहाँ पर हम थोड़ा पेस्ट और लगा देंगे और यहाँ पर एक ओपनर की मदद से यहाँ पर देखिए किस तरीके से हं little bit देखिए को बेंड करेंगे और यहां पर देख्यों थैखिए और यहां पर पर शिक शिव लगाएंगे और यहां पर soldering iron के मदद से यहां पर प्रेस नहीं करना है अलके आतों से इसके उपर आपको रगड़ना है पहले किस तरीके से देखिए मैं जिस तरीके से करता हूँ उस तरीके से आपको रगड़ना है ज्यादा प्रेस नहीं करना है और इस तरीके से करने से क् आपकी जो पेस्ट लगी है बोल जो आपने सोल्डिंग होगी वो सही से यहाँ पे निकल जाएगी तो जैसा कि कुछ इस तरीके से आपको करना है ज्यादा प्रेस करोगे तो प्रोब्लम क्या होगी कि आपकी प्रिंट सोट हो जाएगी ट्रेक तो ज्यादा ट्रेक सोट हो जा चीज के ध्यान रखना है कि आप कोई भी डिस्वोल्डिंग वार यहां पे खुछ इस तरीके से रगड़ो तो कोई components आपका निकलनानी चाहिए अगर यहां से components कोई भी आपका missing होगा तो कोई problem हो सकती है कभी light नहीं आती है कभी आपका audio नहीं होता है तो वह चीज आपको ध्यान रखनी है जो components यहां पर सभी होता है वह सभी components आपको एक बार photo खीच लेने का है उसके बाद आप CPU लगाने के बाद आपको एक बार चेक कर लेने का है तो देखिए reference यहां पर भी हम थोड़ा प्रेस नहीं करेंगे आपको रोजिन का यूज जरूर करना है और यहां पर desolding wire को रोजिन के साथ deep जरूर करना है और कुछ इस तरीके से यहां पर आपको रगड़ना है ताकि आपकी जो भी paste है वो सही से clean हो जाएगे और जब आप cleaning करो तो ज्यादा प्रेस नहीं करना है प्रेस से क्या हो जाता है बहुत ही track short हो जाता ही थोड़ा बहुत track short होगा तो कोई problem नहीं होगी ज्यादा track short होगा तो आपको UV लगाना पड़ेगा तो फिर बाद में प्रोब्लम हो सकती है तो देखे फ्रेंट्स यहां पर हमने इसको cleaning कर दिया है और यहां पर हमारी एक दो line track निकल चुका है तो उसको भी हम जंपरिंग कर देंगे मैं आपको पहले उसको बता दूँगा देखे फ्रेंट्स यहां पर यह जो line है लाइन तो इसकी continue है लेकिन दूसरे section में जाती है देखे फ्रेंट्स यहाँ पर हमने इसको jumpering कर दिया है micro jumpering तो अभी हम यहाँ पर UV mask लगा देंगे देखे फ्रेंट्स कुछ इस तरीके से यहाँ पर हम लगा देंगे ताकि यह connect होना चाहिए लेकिन यह light section के लिए है मुझको लगता है देखे अभी हम यहाँ पर UV mask को लगा दिया है और UV light से इसको थड़ी दे रखते है और blade की मदद से जो हमारा UV हमने जो लगाया है वह इदर उदर होगा वह हम निकाल देंगे और अभी बात करेंगे CPU की तो देखिए अभी हमने temperature हमारी SMD के इसाफ से 220 रखा है ज्यादा नहीं रखना है और यहाँ पर देखिए हम किस तरीके से ओपनर की मदद से जो हमारी पेश है उसको हम रिमू करते है यह हमारे पास ओपनर है उसमें थोड़ी lose वाला है वह hard वाला था वह तूट गया है इसके वज़ाए से उसड़ा time लग सकता है बाकी एक जटके में ही निकल जाता है देखिए कुछ इस तरीके से आपको निकलना है और इसके उपर आप ओपनर को यूज करो तो भी ज्यादा प्रेस नहीं करना है अलक्यातों से देखना है वरना आप पूरे board को scratch कर दोगे तो इसमें भी आपको पहले scrap board में practice करना पड़ेगा वरना क्या होगा कि आपकी उसक तार होगी तो आपका CPU भी scratch हो जाएगा उसका CPU का जो UV है वो निकल जाएगा तो वो भी आपको त्यान रखना है बड़ी आराम से यह आपको करना है temperature 220 हमारी SMD में रखा है आपके पास DW 857 होगा तो आप 250 रख सकते हो कोई problem नहीं होगी और यहाँ पे हमने PCB stand में CPU को लगाय है तो ज्यादा प्रेस नहीं रखना है देखिए हमने यहाँ पे इसको टाइट नहीं किया है वरना आपका CPU बेंड हो सकता है तो वह आपको ध्यान रखना है तो देखिए फ्रेंड्स अभी यहाँ पे हम छोटे वाले opener का यूज़ करेंगे और इसकी मदद से जो हमारी पेस से उसको क्लीन करेंगे इसमें अपको ध्यान क्या रखना है कि यहादा दियर आपको यहाँ इसको फाइनल करना है देखिए अभी हमने यहाँ थड़ा पेस्ट को लगा दिया है और रोजिन के साथ हमने लिप किया है differential को और यहाँ दो बार में यहाँ इसके उपर तो रोजिन और आप डिस्वोल्डिंग वारे इसके उपर रगड़ोगे तो भी प्रेस नहीं करना है और अलक्यातों से इसको करना है तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर हमारा CPU कंप्लेट तरीके से रिबॉल हो चुका है तो कोई बॉल्स दिखता नहीं है तो यहाँ पर हम से निकल जाएंगी तो एक कोटन की मदद से आप क्लिनर का यूज करते रहना है और जो भी पेश लगए उसको कुछ इस तरीके से क्लिन करना है तो अभी बात करते हैं रेम की बॉल्स की तो यहाँ पर हमना थोड़ा गिला पीपीडी लाला है और यहाँ पर देखिए कुछ पास यह बाला है टी बाराओ तो यहाँ पर हमें प्रेस नहीं करता हूँ हलके आथो से इसको रगड़ता हूँ और देखिए यहाँ पर जो पेश लगए है वह मैं किस तरीके से निकलना पड़ेगा अभी हमें यहाँ अडीका टिमपरेचर 220 या 30 के आसपास निकलना पड़ रखेंगे पहले इसको मुझास कर देते उसके बाद हम इसको क्लिनिंग करते तो यहाँ पर खड़े पर जो मारव पेस्ट लगा है और पेस्ट सबसे रहे लएक लिएक कर देंगे वरना वह ठोड़ा फॉटब जाता है देखिए अभी यहाँ यहां पर जो हमारा पेश लगा है यहां पर हम इस तरीके से इसको क्लिन करते हैं हमने टेंपरेचर आपको कमी रखना है यहां पर वरना CPU फूल जाता है या फिर फट जाता है एसी प्रोब्लम आती है तो हमने यहां पर 220 के आज-पास ही टेंपरेचर रखा है देखिए पुछ इस तरीके से हमारा जो पेश लगा है उसको हम यहां पर ग्लू को रिम्मू करते है तो मैं कोमेट आ रही थी कि आप डबल लेकर पर वीडियो बनाए और पूरी डीटेल के साथ समझाने की कोशिस के इसकी वज़े से मैंने सुचा इस पर एक सरी से वीडियो बना देता हूँ और आपको पूरी तरीके से समझाने की कोशिस करूँगा तो देखिए अभी यहां पर हमने जो पेश लगाने के बाद क्लीन कर दिया है तो अभी आपको क्या करना है यहां पर एक PCB स्टेंड में ल यहां पर हमने पीपीड को लगा दिया है और पीपीड को आपको थोड़ा 15-20 मीट बाहर ही निकाल के रखना है एक कोटन में इसको थोड़ा सूखा देना है ताकि क्या होगा कि हमारी रिबोलिंग में कोई प्रोब्लम ना आए तो देखिए फ्रेंड्स यहां पर हमारा यहां पर 250 रखा है और देखिए एक कोने से हम यहां पर इट अब देना स्टार्ट करेंगे और देखिए एक बार में इसको रिबोलिंग नहीं करेंगे य। पहली बार में अमरा कंप्लेट रिबोल हो चुका है तो अभी मेहन जो क्या करना है देखिए हमने थोड़ा पेस् ताकि बाद में कोई प्रोब्लम ना आए और अभी आपको सही से इसको क्लीन करना है जो हमारी पेस्ट लगी है वो पेस्ट को हम क्लीन करेंगे तो देखे फ्रेंड्स यहाँ पर हमारा कंप्लेट तरीके से हमारी जो रेम थी वो रिबॉल हो चुकी है कोई भी बॉल छोटा बड़ा नहीं है एकदम प्रोपर साइज में रिबॉल हो चुका है आप यहाँ पर देख सकते हो तो देखिए अभी यहाँ पर हम CPU को रिबॉलिंग करते है तो PPD मेंने जिस तरीके से बताया कि आपको थोड़ा एक कोटन में 15-20 मीट पहले ही आपको नि सब्सक्राइब करेंगे हमारे SMD के इसाब से 280 रखते हैं और एक कोने से यहाँ पर इट देना स्टार्ट करेंगे देखिए फ्रेंड्स हमारा CPU कंप्लेट तरीके से रिबॉल हो चुका है तो अभी हम यहाँ पर इसको सही से फिर से इट देंगे ताकि हमारा बोल्स सही से से सेट हो जाएगा तो देखिए हमारा यहाँ पर CPU एक बार में कंप्लेट रिबॉल हो चुका है कोई भी बॉल्स है नहीं तो अभी हम यहाँ पर क्या करेंगे थोड़ा पेस्ट लगाएंगे और उसकी जो बॉल्स है उसको हम सेट कर देंगे बाद में और अभी यहाँ पर र रेम बहीं अध्य हो जाएगा यह साभी प्रब्लम होता है ज्यादा प्रेश नहीं करना है अलक्यातों से जैसे ही चला होगे आपको आधा गांटा और टा integrating लगेगा लेकिन काम आपका सही हो जाएगा तो इसमें जलबाजी बिल्कुल भी नहीं करना है आरम से काम करना है त तो जैसा कि friends देखिए हमारा जो glue लगा था वो glue सही से remove हो चुका है तो अब हम यहाँ पर रेम को भी rebolling करते हैं तो एक बार चेक कर लेते हैं कि हमारी रेम सोट तो नहीं है तो friends यहाँ पर रेम हमारी completely सही है कोई problem है नहीं क्योंकि यह बात जो है आपको पहले चेक कर लेने का यह बात में कोई problem ना हो तो हमारी रेम में कोई problem है नहीं वरना में रेम को भी change करना पड़ता तो same process आपको rebolling में करना है जैसे हमने temperature का बोला हमारी SMD में हम 250 रखते हैं rebolling में temperature अपने SMD में कितना रखते हो वह आपने सबसे set कर देना और DW 857 होगा आपके पास तो उसमें आप 300 रख सकते हो तो चलिए यहाँ पर हम एक कोने से इसको heat देंगे और हमारी जो रेम है उसको हम rebolling करेंगे तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर रेम भी हमारी complete थरिके यहाँ पर completely rebel हो चुका है तो यहाँ पर हम पेस्ट को लगाएंगे और यहाँ पर थोड़ा heat देंगे तक हमारी बॉल्स सई से सेट हो जाएगा तो यह process आपको भूलना नहीं है आपको जरूर करना है CPU में भी सेम process करना है और रेम में भी सेम process करना है तो अभी यहाँ पर हम थोड़ा पेस्ट को लगाएंगे और CPU को apply करेंगे देखिए अभी त्यान क्या रखना है आपको CPU को लगाओगे तो ज्यादा प्रेस्ट नहीं लगाना है थोड़ा कम ही लगाना है और हमने यहाँ पर capacitor जो हमारा था उसको हमने लगा दिया है और आपको CPU की सबसे पहले सही position आपको set करना है देखिए आपको यहाँ पर थोड़ा भी जल बाजी नहीं करना है यहाँ पर आपकी इसको position को आपको सही से देखना है और यहाँ पर हमने temperature 350 रखाए और आपको सही से heat देना है CPU अप यहाँ पर हमारा जो CPU है उसकी थोड़ी position चेंज हो जाएगी देखिए फ्रेंट्स हलका सा हमारा CPU हिला मतलब कि अपनी जगप बना रहा है तो यहाँ पर हम थोड़ा paste देंगे उसके बाद फिर से थोड़ा heat up करेंगे और हलका सा CPU को moment करवाएंगे तक कि हमारा CPU सही से set हो ज देखिए हमने यहाँ पर सकॉल का सा moment करवा दिया एक कोने से फिर से यहाँ से सकॉल का सा moment करवाएंगे देखिए फ्रेंट्स ज़्यादा नहीं करना है जब आफ पावर इससी को moment करवाते हो इस तरीके से यहाँ पर moment करवाना है यहाँ दम हलका हातों से हमारा CPU हम ऐख चु है वन्ना क्या हो जाता है कि आप रेम लगाऊगे तो आपकी पावर ऐसी हीट होने लगती है ऐसी ऐसी प्रोब्लम आ जाती है स्टार्टिंग में तो वह आपको नहीं आएगी आपको रेम की पोजिशन देखिए हमने इसको सही से सेट कर दिया है और यहां पर मीट करेंगे और इसको भी ज्यादा नहीं लाएंगे हलका सा इसको मुमेट करवाएंगे वन्ना क्या हो जाता है कि यह जो उसकी बॉल से वापस में जुड़ जाती है तो देखिए फ्रेंड्स हमारा जो हमारी रेम से हलकी सी मुमेट हुआ है तो हम इसको ट्विजर के मदद से हलका सा मुमेट करवाएंगे ज्यादा नहीं मुमेट करवाएंगे देखिए तो हमारी यहां पर रेम से हो कंप्लेट तरीके से सेट हो चुकी है तो चलिए अभी ह हम आपको इसको चे sett करवाथे देखे फ्रेंट यहां पे हमने डबल डेकर सीपयोग को रिबॉल किया है कि हमारा जो पहले लोगोपे था वो प्रफ्रप्रब्लम हुआ है कि नहीं वह भी हम आपको चेक करवाथे तो बने यहाँ फ्रेंट से यहां पे लोगों तो आचुका है तो अभी हमें wait करना है कि कि हमारा phone on हो रहा है कि नहीं तो देखे friends यहां पे बेटरी % भी आचुका है मतलब की अभी हमारा phone on हो जाएगा क्योंकि हमें लगता है कि यहां पे % 100 हो गया है तो चलिए एक बार अमई इसको completa on हो ने देते आ चुका है मतलब कि हमारी जो प्रोब्लम थी वो सही तरीके से ठीक हो चुकी है तो आपके पास कोई भी फोन आए डबल लेकर का काम आप नहीं करते हो तो आपको 8 या 10 दिन आपको प्रेक्टिस करने करेगी डाइरेकली नहीं होगा सिधा क्योंकि हमने भी बहुत ही प्रेक् देखिए फ्रेंड्स हमारा फोन कंप्लेट तरीके से ठीक हो चुका है तो वीडियो पसने है तो लाइक से सब्स्राइब जरू को देना मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पसने